चलो यार, तो हम लोगों ने अपने स्मार्ट कॉन्टैक्ट मैनेजर में काफ़ी चीज़ें कर ली थी और पिछले वीडियो में हम लोगों ने एक एडवांस चीज़ की थी। हम लोगों ने यूज़र के अकाउंट को डिसेबल करके रख दिया है। मतलब अगर वो वेरीफाइड नहीं है तो वो अकाउंट डिसेबल रहेगा और अगर वेरीफाइड है तो इनेबल हो जाएगा। लेकिन अब वेरीफाई करेंगे कैसे? हमें क्या करना है, हमें अपने इस प्रोजेक्ट से ईमेल की कॉन्फ़िगरेशन करनी है, मतलब ईमेल को सेंड करना है। तो हम चाहते हैं, हाँ, फ्लो कुछ ऐसा रहने वाला है कि जैसे कोई बंदा साइन अप करेगा हमारी इस एप्लीकेशन से, हम क्या करेंगे, एक ईमेल वेरिफिकेशन लिंक उस ईमेल के अंदर डालेंगे और वो ईमेल भेज देंगे उसके ईमेल आईडी पे, और फिर उस लिंक को क्लिक करके वो एक्टिवेट कर सकता है अपने अकाउंट को। ये पूरा लॉजिक मतलब हम लोग डालने वाले अपने प्रोजेक्ट के अंदर। लॉजिक अपने हिसाब से आप अलग भी रख सकते हो कि एक बार साइन अप हो जाए, उसके बाद लॉगिन हो जाए, कुछ फीचर्स ना चलें, ऐसा करके आप बहुत सारे लॉजिक्स अपने साथ इंप्लीमेंट कर सकते हो कि लॉगिन करने के बाद फिर वेरीफाई कर सके, या कुछ फीचर्स आप लॉक कर सकते हो कि वेरिफिकेशन के बाद ही हो। बट हम पूरा अकाउंट ही लॉक कर देंगे जब वेरीफाई कर लेगा कि पर्टिकुलर ईमेल आईडी सही है, यूज़र की ही है, तब हम लोग इनेबल करेंगे। तो ये काम करने वाले हैं। अब उसके लिए हमें भेजना होगा अपने प्रोजेक्ट से ईमेल। तो ईमेल के कॉन्फ़िगरेशन हम लोग करते हैं और हम लोग कौन सा ईमेल सर्विस यूज़ करने वाले वो सब चीज़ इस वीडियो के अंदर करते हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग और कुछ एडवांस चीज़ें आने वाली हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। तो हम, हम अपने प्रोजेक्ट पे आ चुके हैं। यहाँ पे दिस इज़ आवर प्रोजेक्ट, जहाँ पे हम अपने कॉन्टैक्ट्स को ऐड कर पा रहे हैं, काफ़ी चीज़ कर पा रहे हैं, बढ़िया है। नाउ अब हमें ईमेल भेजनी है, तो ईमेल भेजने के लिए हमारे पास एक सर्विस है mailtrap. Mailtrap से हम लोग ईमेल को भेज सकते हैं। अगर आप प्रोडक्शन में बहुत सारे ईमेल्स को भेजते हो तो ये सर्विस काफ़ी यूजफुल हो सकती है आपके लिए, ठीक है, प्रोडक्शन के लिए यूज हो सकती है। अदरवाइज आप जीमेल से भी भेज सकते हो। जीमेल से कैसे भेजते हैं ईमेल को हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं, अभी लेटेस्ट में मैंने वीडियोस बनाया था, तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप जाकर के देख लीजिए कैसे ईमेल का फ्लो काम करता है, कैसे जीमेल को यूज़ करके ईमेल को भेजते हैं। इस प्रोजेक्ट के अंदर हम लोग mailtrap यूज़ करेंगे और mailtrap के अगर हम प्राइजेस, प्राइसिंग में आए तो यहाँ पे आप देखो अलग-अलग प्राइसिंग है, बट हमारे लिए कुछ फ्री में भी मेल्स मिल जाएंगी। जैसे हमारे पास देखो वन थाउजेंड ईमेल पर मंथ, तो ये मिल सकती है। एंड आप देख सकते हो यहाँ पे क्या चीज़ें नहीं मिलेंगी, कंपेयर कर सकते हो प्लान्स को। ये पेड वीडियो नहीं है, हम इसको यूज़ करने वाले क्योंकि हमें ये एक हज़ार मेल दे रहा है पर मंथ हर महीने, तो टेस्टिंग के लिए ठीक है, इतना हो जाएगा काम, इसलिए हम इसको यूज़ कर रहे हैं। बाकी आप देख लीजिए दूसरा ईमेल, दूसरे ईमेल सर्विस प्रोवाइडर को आप यूज़ कर सकते हो डिपेंडिंग। तो आप सिंपली यहाँ पे जाएंगे एंड इस पे साइन अप कर लीजिए। हम ऑलरेडी साइन अप कर चुके हैं एंड आप साइन अप करके लॉगिन कर लीजिए। यहाँ पे आ चुके हैं। होम पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे तीन विंडो दिख रही हैं एंड यहाँ से हम देखो testing, email testing, email API and S M T P, email campaign. तो इस हिसाब से आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो अभी के लिए आप देखो हमारे पास ये जो ईमेल टेस्टिंग है, test email on staging in dev and Q A environments. तो अगर आप डेवलपमेंट कर रहे हो या क्यू ए एनवायरनमेंट में हो तो आप ये वाला तरीका यूज़ करो। यहाँ पे स्टार्ट टेस्टिंग पे जाओ और यहाँ पे कुछ आपको क्रेडेंशियल्स मिलेंगी, जैसे हमें मिल रही है, यहाँ पे होस्ट मिल रहा है, पोर्ट मिल रहा है, इन पोर्ट्स का हम यूज़ कर लेंगे, एंड यूज़र नेम मिल रहा है, पासवर्ड मिल रहा है, ऑथ मिल रहा है, टीएलएस वगैरह मिल रहा है, तो इसका हम यूज़ करके इवन आप यहाँ पे कोड भी, सैंपल कोड्स भी देख सकते हो। जैसे अगर आप कर्ल यूज़ करना चाह रहे हो या पीएचपी यूज़ करना चाह रहे हो, जावा, पाइथन, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। सो लेट्स सी जावा कहाँ, ये रहा जावा, तो जावा में हम कुछ ऐसे भेज सकते हैं, इन्होंने पूरा बता रखा है। सो दैट्स इट. यहाँ से हम कॉन्फ़िगरेशन को उठाएंगे और कॉन्फ़िगरेशन उठा के अपने प्रोजेक्ट के अंदर कॉन्फ़िगरेशन करेंगे, उसको सेंड करेंगे, ईमेल को सेंड करेंगे। चलो सबसे पहले आ जाते हैं। आ, अच्छा, ये जो मैं तरीका आपको बताने वाला हूँ ये कोई सर्विस प्रोवाइडर के स्पेसिफिक नहीं है कि आप यही सर्विस प्रोवाइडर यूज़ करो, आप चेंज करके कॉन्फ़िगरेशन को चेंज करके देन आप दूसरे सर्विस प्रोवाइडर्स को भी यूज़ कर सकते हो। सो हम आ जाते हैं अपने प्रोजेक्ट के अंदर एंड यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पे आ, हमें कुछ कॉन्फ़िगरेशंस करनी पड़ेंगी। तो हम आ जाते हैं अपने S R C slash main slash resources के अंदर और हमें मिलेगी यहाँ पे application dot dev dot properties. ये डेवलपमेंट की प्रॉपर्टीज़ है, प्रोडक्शन की प्रॉपर्टीज़ हम डालेंगे एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज़ के अंदर, या फिर हमारे पास एक नई फाइल होगी application dash prod dot properties. तो अपने हिसाब से मैनेज कर लेंगे जैसे आपको मैनेज करना है। तो यहाँ पे हम डालेंगे ईमेल कॉन्फ़िगरेशंस। अब ईमेल कॉन्फ़िगरेशंस में हमें क्या क्या कॉन्फ़िगरेशन करनी है, लेट्स सी, मैं आपको बताता हूँ एंड उन कॉन्फ़िगरेशन को आप ढंग से कर लीजिए। तो हमारे पास बहुत सारी कॉन्फ़िगरेशंस है, पूरा प्रोजेक्ट का Source कोड आप नीचे मिल जाएगा, ले लीजिएगा। बट हमारे पास आप देखोगे तो हमारे पास ये चार पांच चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये कॉन्फ़िगरेशन मैंने अपनी पिछली वीडियो से ही लिया है, जो मैंने आपको करके दिखाया था, ईमेल को सेंड करके दिखाया था। ईमेल को, ईमेल को सेंड करते समय हमने इमेज को भी अटैच किया था, अलग अलग तरीके से करके दिखाया था। वो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे होनी चाहिए spring dot email dot host, और होस्ट हमारे पास यहाँ पे क्योंकि गूगल का सर्वर था तो इसलिए हमारे पास S M T D dot gmail dot com है। Spring dot mail dot port five seven eight five eight seven use करेंगे। Spring dot mail dot user name हम यूज़ करेंगे अभी, अभी mailtrap का यूज़ करेंगे। और अगर आप गूगल यूज़ करो तो गूगल का यूज़ करेंगे। पासवर्ड भी हम अपने mailtrap का यूज़ करेंगे। अगर आपके पास गूगल अकाउंट है तो गूगल यूज़ कर लीजिए, गूगल का वहाँ पे ऐप बनाना पड़ेगा, वो सब चीज़ मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। देन हम S M T D dot auth को ट्रू करके रखेंगे and T L S enable को ट्रू करके रखेंगे। ये चीज़ तो हम कॉन्फ़िगरेशन को बदलते हैं। एक चीज़ और करनी पड़ेगी हमें, यहाँ पे spring boot स्टार्टर मेल भी लानी पड़ेगी, डिपेंडेंसी लगानी पड़ेगी। तो थोड़ा सा भूल गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, हम ये कॉन्फ़िगरेशन करने के बाद लगा देंगे। तो हम यहाँ पे आएंगे, आ, आ जाते हैं यहाँ पे एंड हम एग्जैक्टली टेस्टिंग वाली ही यूज़ करते हैं। आई थिंक एक बार टेस्ट कर लेंगे, टेस्टिंग वाली ही यूज़ कर लेंगे। एंड यहाँ पे पहले होस्ट ले लेते हैं एंड होस्ट को होस्ट की जगह चिपका देते हैं। एंड पोर्ट 587 ठीक है, 587 ठीक है। यूज़र नेम ये रहा, यूज़र नेम, यूज़र नेम लगा देंगे। देन पासवर्ड, ये हमारा पासवर्ड है। और इससे ज़्यादा मुझे लग नहीं रहा कुछ और करने की ज़रूरत है। ऑथ में login, plain login and cram M D five भी यूज़ कर सकते हैं, बट ठीक है। ऑथ में हम ट्रू, ऑथेंटिकेशन इंपॉर्टेंट है true, and T L S हम क्या करेंगे, इनेबल करके रखेंगे, ठीक है।
इतना करेंगे तो हमारी mailstrap की कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी। If you want Gmail तो जीमेल की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे डाल दीजिए, जीमेल की कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी। अगर आपके पास कोई और ईमेल सर्विस प्रोवाइडर है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जैसे मैंने इसको यूज़ किया वैसे आप दूसरे को यूज़ कर लो, यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन बदल दो। अब दो चीज़ इंपॉर्टेंट है गाइस, क्या? पहली चीज़ कि हमारे पास इसकी स्टार्टर भी लानी पड़ेगी, और spring boot मेल की स्टार्टर, ठीक है, लाएंगे अभी। दूसरी चीज़, हमारे पास जब स्टार्टर ले आओगे तो हमारे पास एक क्लास मिल जाएगी जिसका नाम है I think Java mail sender. ये क्लास हमारी हेल्प करेगी ईमेल को सेंड करने के लिए। इसकी इंप्लीमेंटेशन हमें खुद से मिल जाएगी, बस हमें इसको ऑटो वायर करना पड़ेगा। तो आ जाते हैं भाई, हम अपने पॉम डॉट एक्सएमएल फाइल में आते हैं यहाँ पे, एंड यहाँ पे हम लोग देखो लैम्बॉक वगैरह लगा रखा है हम लोगों ने, तो बहुत सारी डिपेंडेंसीज लगा रखी हैं, डेप टूल्स वगैरह भी लगा रखा है। तो सिक्योरिटी के नीचे ही आ जाते हैं यहाँ पे। एंड हम लोग, हम लोग को ये देखिए, जब जहाँ पे आपके डिपेंडेंसीज टैग स्टार्ट हुआ वहाँ पे एक ऑप्शन भी मिल रहा होगा ऐड spring boot स्टार्टर्स पे क्लिक करके। I think हमारे पास एक विंडो होनी चाहिए। यस, तो मैंने कमांड क्लिक किया एंड यहाँ पे हम ईमेल डालते हैं, I think mail Java email, हाँ Java mail sender, yes, and enter कर दीजिए। सो आप देखोगे, प्रोसीड कर दीजिए, अगर प्रोसीड के लिए मांगेगा तो I think हमारे पास जावा मेल सेंडर आ चुका होगा। Let's see कहाँ गया, ये रहा। सो आप देख सकते हो हमारे पास spring boot स्टार्टर मेल, ये स्टार्टर फाइल थी, ये एक्चुअली हमारी डिपेंडेंसी थी जो रिक्वायर्ड थी ईमेल को भेजने के लिए। तो ये spring boot स्टार्टर मेल हमने लगा लिया। इतनी तामझाम नहीं करनी, तो सिंपली आप गूगल पे जाइएगा, spring boot starter mail type करिएगा और ये स्टार्टर को कॉपी करिएगा, अपने पॉम डॉट एक्सएमएल में लगा दीजिएगा एंड then अपने प्रोजेक्ट को रीलोड कर लीजिएगा। हमारा प्रोजेक्ट ऑटोमेटिक रीलोड हो चुका है। अब हमारे पास ये वाली क्लास मिल जाएगी जावा मेल सेंडर, एंड इस क्लास की हेल्प से हम लोग डेटा या ईमेल को भेज पाएंगे। तो हम आ जाते हैं अपनी सर्विस वगैरह क्रिएट कर लेते हैं। So com dot S C M dot service इस पैकेज के अंदर आएंगे और हम बना लेंगे यहाँ पे एक इंटरफेस, नाम होगा ईमेल सर्विस। एंड इस सर्विस में आपको क्या क्या रखना है, हमें सबसे पहले यार एक वॉइड एक मेथड रखना है जिसका नाम रखना है send email या सेंड वेरिफिकेशन लिंक, नहीं send email, send email ही बनाऊंगा। एंड इसके अंदर क्या क्या रखेंगे, send email मतलब किसको भेजना है, string to subject and body, बस तीन चीज़ हम रखेंगे, टू सब्जेक्ट एंड बॉडी, किसको भेजना है, सब्जेक्ट क्या होगा और क्या भेजना है, that's it. अगर सब कुछ सही हो गया तो ईमेल सेंड हो जाएगा, अदरवाइज कोई एक्सेप्शन जनरेट हो जाएगी। उसके बाद अगर आपके पास कोई और इन्फॉर्मेशन है, अगर आपके पास कोई कैंपेन चला रहे हो, अगर आपको email with send email with HTML, तो आप भेज सकते हो। ये सब चीज़ मैंने बता रखा आपको ऑलरेडी पिछले वीडियोस के अंदर। send email with attachment, ऐसे करके आप और भी मेथड्स बना के उनकी इंप्लीमेंटेशन प्रोवाइड कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग इम्प्लीमेंटेशंस में आएंगे और यहाँ पे ऐड करेंगे अनदर क्लास जिसका नाम होगा ईमेल सर्विस एम्पल। एंड ये जो क्लास है गाइज, ये इंप्लीमेंट कर रही होगी हमारे ईमेल सर्विस को, ईमेल सर्विस को। एंड एग्जैक्टली ये होगी हमारी सर्विस जिसको हम ऑटो वायर कर चुके हैं। तो सर्विस जावा में सर्विस बनाने के लिए at the rate service use करते हैं। एंड एग्जैक्टली हम क्या करेंगे, इसके मेथड्स को इंप्लीमेंट करेंगे। किसके मेथड्स को, ईमेल सर्विस के मेथड्स को अपने इस क्लास के अंदर इंप्लीमेंट करेंगे, मतलब इसकी बॉडी, इन सारे मेथड्स की बॉडी यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे ओवरराइट करके। तो हम यहाँ पे आएंगे विंडो की, या फिर सॉरी अगर आप विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में हो तो आप कंट्रोल डॉट दबाइएगा और हम कमांड डॉट दबाएंगे, ऐड ऑल इंप्लीमेंट मेथड्स पे क्लिक करेंगे और सारे मेथड्स हमारे पास यहाँ पे आ चुके आ चुके होंगे। तो हमें क्या करना है यहाँ पे, simply send email with attachment या send email with HTML। अभी हमें ये, ये सब छोड़ देना है, बस हमें इंप्लीमेंट करना है ये वाला मेथड। एंड इसके लिए हमें चाहिए होगा यहाँ पे private Java mail sender, email sender, and इसको हम कर देंगे auto wire. If you want तो आप कंस्ट्रक्टर इंजेक्शन भी यूज़ कर सकते हो, डिपेंडिंग कि भाई आप क्या यूज़ कर रहे हो, बट ठीक है अभी के लिए हम ऑटो वायर कर देते हैं। प्रोडक्शन में हो तो रिकमेंड ये होता है कि कंस्ट्रक्टर यूज़ करो इंजेक्ट करने के लिए डिपेंडेंसीज को। देन यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमें क्या करना है इस ईमेल service का देखते हैं भाई, इस ईमेल service डॉट, आप देखो इसके पास बहुत सारे मेथड है, हमारे पास एक सेंड मेथड है। अनसेंड मेथड में हम अलग अलग तरीके की चीज़ें पास कर सकते हैं, ठीक है। ओके, सो आई थिंक हमारे पास यहाँ पे सेट क्या क्या चीज़ें भाई, लेट्स सी, हमारे पास हमारे पास अलग अलग तरीके की चीज़ों को सेंड करने के लिए। तो हम बनाएंगे यहाँ पे सिंपल मेल मैसेज, क्योंकि जब हम सेंड करेंगे यहाँ पे तो हमें मेल मैसेज पास करना होगा। ये देखिए माई मैसेज, तो हम बनाएंगे simple my message, simple mail message. तो let's create a new simple mail message and इसको भी एक वेरिएबल के अंदर हम डाल देते हैं। यस, ये हमारा एक्चुअली मैसेज है जो हम भेजने वाले हैं मैसेज। अब इस मैसेज के अंदर हम वो सब चीज़ सेट कर सकते हैं। तो भाई नाम तो मैं सही से लिख दूँ, मैसेज, ठीक है। हम लिखेंगे message dot set B C C C C किसको रखना है, फ्रॉम कहाँ से भेजना है, वो सब चीज़ हम यहाँ पे रखेंगे। सो, हम क्या करते हैं, लेट्स पुट किसको भेजना है, सबसे पहले टू को भेजना है, then message dot set and then और सब्जेक्ट क्या होगा, subject and then message dot send body, body में आई थिंक कंटेंट या फिर टेक्स्ट, टेक्स्ट में हम बॉडी रखना है। कहाँ से भेजना है, तो एक ईमेल आईडी मैं यहाँ पे यूज़ कर ले रहा हूँ। लेट्स सपोज कहाँ से भेजना है, तो मैं यूज़ करता हूँ यहाँ पे S C M at the rate gmail dot com. Let's see, ठीक है। ये मैंने ऐसा रैंडम लिख लिया, ये कोई ईमेल आईडी एग्जिस्ट नहीं करती है, तो आप ऐसे लिख सकते हो कि verify at the rate S C M dot com, ऐसा मैंने लिख दिया। अभी हम देखेंगे अगर मैसेज नहीं जाएगा तो इसको हम आके यूज़र नेम निकालेंगे। कहाँ से निकालेंगे भाई हम यूज़र नेम को, अपने mailstrap के अकाउंट से, कि देखते हैं भैया क्या हम यहाँ पे डाल सकते हैं कि कहाँ से भेजना है, ठीक है। सब चीज़ सेट होने के बाद हम यूज़ करेंगे ईमेल सेंडर डॉट सेंड और अपना मैसेज यहाँ पे पास कर देंगे, मैसेज को आसानी से पास कर देंगे, ठीक है। दैट्स इट. एंड हम एक काम करते हैं, और ठीक है, अगर कोई एक्सेप्शन आती है सेंड होने में तो मैसेज हमें uh, अगर कोई एरर आती है तो हमें मैसेज मिल जाएगा, जैसे for example mail parse exception, ये देखिए, या फिर mail authentication exception, mail send exception in case of failure while sending the message. तो ये सारी एक्सेप्शन हमें देखने को मिलेंगे। uh, अगर आप चाहते हो इन एक्सेप्शन को हैंडल करें तो हम हैंडल कर सकते हैं डिपेंडिंग।
ठीक है। तो ट्राई कैच लगा के अपनी खुद की एक एक्सेप्शन थ्रो कर सकते हैं, डिपेंडिंग कि आप कैसा यूज़ करना चाह रहे हो, ठीक है। तो अभी के लिए मैं इसको छोड़ देता हूँ, सेव कर लीजिए। एंड हम लोग टेस्ट करते हैं इस जावा या सेंड मेल वाले मेथड को कि एक्चुअली मेल जा भी रही है कि नहीं मेल जा रही है। टेस्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, लेट्स सी, हम यूज़ कर सकते हैं टेस्ट को यूज़ करते हैं, ठीक है। सो हम एस आर सी टेस्ट जावा में आएंगे एंड यहाँ पे हम यहाँ पे आ जाते हैं एंड यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, थोड़ी देर के लिए अपना एप्लीकेशन जो चल रहा है उसको बंद कर देते हैं। मेन एप्लीकेशन जो चल रहा है इसका हम लोग टर्मिनल कैंसिल कर देते हैं एंड यहाँ पे हम लगाते हैं void void send email test, ठीक है। एंड मेल का एम स्मॉल कर देते हैं एंड इसको हम लोग टेस्ट बना देते हैं। अब हम यहाँ से टेस्ट को रन कर सकते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे हम लोग ऑटो वायर करेंगे अपने ईमेल सर्विस को, प्राइवेट ईमेल सर्विस को, ईमेल सर्विस को हम लोग ऑटो वायर करेंगे, ठीक है। अब इस ईमेल सर्विस को यूज़ करेंगे सेंड करने के लिए, डॉट सेंड एंड किसको भेजना है, लेट्स सी, हम अपने इस ईमेल आईडी भेज देते हैं, ठीक है। एंड सब्जेक्ट में just testing email service and body में हम लोग भेज देते हैं, हम बॉडी में डाल देते हैं okay okay this is SCM project working on email service, ठीक है। अब इसको रन करते हैं तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे एंड हमारा एप्लीकेशन या ये जो टेस्ट है वो रन हो जाएगा। आई थिंक थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। सेंडिंग टेस्ट आपको दिख रहा होगा, आई होप दिख रहा हो। And yes I think test हमारा ग्रीन ग्रीन आ गया, दैट मीन टेस्ट पास हो चुका, टेस्ट हमारा पास हो चुका, आप यहाँ पे देख सकते हो। यस, अब हमें मेल चेक करना है कि एक्चुअली मेल गई कि नहीं गई। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले mailstrap का अकाउंट चेक करते हैं एंड यस, आप यहाँ पे देखोगे तो हमारे ये देखिए, ठीक है, this is SCM project. यहाँ पे तो हमारे इनबॉक्स में आई थिंक दिखा रहा है, यस टोटल सेंड, एक सेंड हो चुका है अगर आपको यहाँ पे दिख रहा हो। अब एक्चुअली हमारे पास मेल पहुंची है कि नहीं पहुंची है, इसके लिए हम ओपन करेंगे अपने उस ईमेल आईडी को जिस ईमेल आईडी पे हमने भेजा था। तो हम यहाँ पे आएंगे, एग्जैक्टली हमारा वही अकाउंट लॉगिन है यहाँ पे एंड आप देखोगे तो आई डोंट थिंक मेल मुझे आई है, अदरवाइज हमें यहाँ पे मेल दिख जाती है। एक बार मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ। ओके, सो एक बार हम स्पैम चेक कर लेते हैं एग्जैक्टली। तो आप देखो यहाँ पे हमारे ये mailstrap टीम से मेल आई है। आई थिंक ये मेल नहीं है हमारी, ना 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 ये मेल नहीं है, ठीक है। तो मैंने आई थिंक साइन अप किया था उसका मेल है। एक बार ईमेल यहाँ भी चेक कर लेते हैं। ओके, सो हम लोग के पास मेल नहीं पहुँची। एक बार हमने जो अकाउंट दिया था मेल भेजने के लिए, जिसको भेज रहे थे, एक बार हम वो चेक कर लेते हैं। अपने कोड के अंदर आते हैं एंड हम चेक करते हैं जो हमने भेजा था, batch L C W D at the rate gmail dot com, ठीक है, सही ईमेल आईडी सही रखी थी हम लोगों ने। ईमेल भेजा भी गया है बट पहुंचा नहीं है। ओके, सो आई थिंक हम लोगों ने डेवलपमेंट के लिए रखा था, तो इसलिए, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, हाँ हम लोग एक्चुअली टेस्टिंग ईमेल को छोड़ करके, क्योंकि यहाँ पे दिखा रहा है इसका मतलब मेल गया नहीं है, और हम लोग आई थिंक ये जो यूज़ कर रहे थे इन्वायरमेंट वो टेस्ट के लिए कर रहे थे, डेव इन्वायरमेंट यूज़ कर रहे थे, इसलिए यहाँ पे तो दिखा रहा है कि मेल आपका गया है बट एक्चुअल में नहीं गया, क्योंकि हम लोग रियल टाइम सर्वर नहीं यूज़ कर रहे हैं। तो हम यहाँ पे आते हैं ज़रा एंड अब हम लोग यहाँ पे email A P I S M T P ये वाला एक्चुअल यूज़ करते हैं, real S M T P server को यूज़ करते हैं। लेट्स, हाँ लेट्स डेमो डोमेन को कनेक्ट कर लेते हैं एंड अभी मुझे डोमेन ऐड नहीं करना है। सो इंटीग्रेशन में आ जाते हैं और हम क्या करेंगे, एग्जैक्टली डोमेन जो बाय डिफॉल्ट इसका डोमेन है वही यूज़ करेंगे। इंटीग्रेशन में आएंगे एंड यहाँ पे ये वाले लाइव वाले का हम लोग यूज़ करेंगे सर्वर, ठीक है। सो बट टेस्टिंग के लिए ऐसा, बाकी के लिए आप नॉर्मल टैब वाला भी यूज़ कर सकते थे। तो एक बार यहाँ पे आते हैं एंड हम लोग फिर से इसको चेंज कर देते हैं क्योंकि सैंड बॉक्स नहीं, हम एक्चुअल लाइव यूज़ करना चाह रहे हैं कि एक्चुअली मेल जा रहा है कि नहीं जा रहा है। यूज़र नेम में हम यूज़ करेंगे ए पी आई एंड पासवर्ड में हम इसका खुद का पासवर्ड यूज़ करेंगे, बाकी मुझे कुछ यूज़ नहीं करना। और सेट सेव कर दीजिए अभी के लिए। T S L start T start T L S required है तो मैंने इसको कर भी रखा है, सेव कर दीजिए। एंड then again अपने टेस्ट वाले एप्लीकेशन पे आइए एंड अगेन आप रन करिए अपने टेस्ट को। Let's see इस बार क्या होता है, हमारा टेस्ट हमारा चल रहा है अभी के लिए फिलहाल। एंड आप देखो यहाँ पे I think कुछ एरर आ चुका है यहाँ पे, आप देखो, ठीक है। So S M T P sender failed exception sending from exactly. So हमने जो डोमेन डाला it is not allowed S C M send, मतलब जो हमने भेजना कहाँ से है ये डाला है वो दिक्कत कर रहा है। तो ठीक है, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक्चुअली चलते हैं वापस अपने सर्विस के अंदर जहाँ हमने इम्प्लीमेंटेशन लिखी ये, ठीक है। सो हम क्या करते हैं, डोमेन आई थिंक हम एक बार यहाँ पे चेक कर लेते हैं एंड जो हमने वेरीफाइड डोमेन हमारा ये है S M T P dot, ठीक है। सो लेट्स सी एक क्या डोमेन हमें कुछ मिला है यहाँ पे। लेट्स सी, ये टोकन ए पी आई है, बिलिंग है, अकाउंट सेटिंग्स, अकाउंट, ठीक है, यूज़र मैनेजमेंट है, ए पी आई है, ठीक है, बिलिंग, सेंडिंग डोमेन्स, ठीक है। ओके, सो मैं क्या करता हूँ, ये जो डोमेन हमारे पास एक है, अगर मैं अपना डोमेन यहाँ पे ऐड करता तो मैं डोमेन यही डोमेन यूज़ करता, बट हम क्या करते हैं और यही ये वाला डोमेन यूज़ करते हैं जो डोमेन हमें मिला है। ओके, सो लेट्स सी ये वाला डोमेन यूज़ करूँगा और आगे आप कुछ भी लगा सकते हो यहाँ पे। आई थिंक मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ S C M at the rate demo mail strap dot com and then again मैं ट्राई करूँगा, ठीक है। बाकी अगर हमारा खुद का कोई डोमेन होता तो हम उस डोमेन को यूज़ करते या फिर अटैच कर लेते एंड देन हम लोग उसको यूज़ करते, बट अभी के लिए हम लोग जो डेमो डोमेन मिला है वही हमने यूज़ किया। एंड जैसे हमने डोमेन दिखे चेंज किया और हमारा मेल जा चुका है। लेट्स सी, सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं कि हमारे पास एक्चुअली यहाँ पे दिख कहाँ रहा है मेल। ओके, सो यहाँ पे दिख रहा है एग्जैक्टली, आई थिंक कितने भेजे गए, यस आई थिंक यहाँ पे, ठीक है। सो अब हमें एक्चुअल मेल, यस आपको यहाँ पे देखिए मेल मिल चुका है, S C M and just testing mail आ चुका है। ये देखिए ये मेल है, this is S C M project working on email service. And अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये मेल आया कहाँ से है, ये मेल आया है S C M at the rate demo mail step dot com. अगर आपका खुद का यहाँ पे डोमेन अटैच कर दोगे तो आपके डोमेन से ये मेल आएगा, ठीक है। दैट मीन्स अब हम यहाँ पे भेज सकते हैं एक्चुअल वेरिफिकेशन लिंक, वेरिफिकेशन लिंक भेज सकते हैं। एंड यहाँ पे आप आइए एंड डोमेन सेंडिंग का ये था, आई थिंक ये रहा सेंडिंग डोमेन्स, एंड यहाँ पे आप डोमेन को कनेक्ट कर दीजिए, ऐड डोमेन पे क्लिक करिए और अपना डोमेन यहाँ पे डालिए, ऐड कर दीजिए। उस डोमेन से, उस डोमेन के किसी भी यूज़र से आपका मेल चला जाएगा।
एंड अगर यहाँ पे आप देखोगे तो आई थिंक ये मेल आपको दिखा भी रहा है। हम्म, ठीक है, तो जितने मेल बचे होंगे यहाँ पे आपको दिख जाएगा, या ये पूरा एनालिटिक्स दिख जाएगा आपका। ठीक है, सो फ्री में हमें कितने आई थिंक मेल मिल रहे थे, हंड्रेड मेल पर मंथ या थाउजेंड मेल पर मंथ मिल रहा था, उतना हमें टेस्टिंग के लिए सही है। सो अब हम लोग क्या कर सकते हैं, अपना अपना जो भी भेजना है हमें, एक चीज़ मैं और करता हूँ यार, एक चीज़ बस कर देता हूँ, एक चीज़ मैं ये कर दे रहा हूँ, यहाँ पे जो डोमेन का यूज़र है, ठीक है, यहाँ पे मैं spring dot mail dot properties dot domain name जहाँ हमें भेज, जहाँ से हमें भेजना है, ये मैं हार्ड कोड नहीं करूँगा, इसको मैं भी, इसको मैं जहाँ से भेजना है, या इसको यूज़र नेम बोल सकते हैं या फ्रॉम बोल सकते हैं, जो भी आपको यहाँ पे रखना है आप यहाँ पे लाइए एंड देन इस प्रॉपर्टी का यूज़ करिए in order to get the value of this property. तो यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली नहीं करते हैं, हम लोग यहाँ पे एक प्राइवेट स्ट्रिंग फ्रॉम या फिर domain name and then value की हेल्प से आप इसको फेच कर लीजिए, यस, एंड देन आप अपने डोमेन नेम को यूज़ करिए फ्रॉम डोमेन, यस, अब सही है। सो, अब हम लोग इस send email वाले सर्विस को यूज़ कर सकते हैं in order to send the email. सारी कॉन्फ़िगरेशन हो चुकी है, किसको भेजना है, क्या भेजना है, subject and body. Okay, so अब हम लोग को सिंपली क्या करना है, जब हम ईमेल, जब हम एक्चुअल यूज़र रजिस्टर कर रहे हैं, कहाँ रजिस्टर कर रहे हैं हम, अपने सर्विस के अंदर, ये देखिए यूज़र, यूज़र सर्विस इम्पल के अंदर, एंड यहाँ पे हम यूज़र क्रिएट कर रहे हैं। यस, ये देखिए यहाँ यूज़र क्रिएट कर रहे हैं। यूज़र को क्रिएट करने के बाद हम लोग एक ईमेल, उस ईमेल या उस यूज़र, जो यूज़र, जो यूज़र ने ईमेल डाला है उस ईमेल पे हम एक ईमेल वेरिफिकेशन लिंक भेजेंगे, लिंक को जनरेट करेंगे एंड भेजेंगे। देन हम एक और एंड पॉइंट बनाएंगे जो उस ईमेल या उस लिंक को वेरीफाई कर रहा हो। ओके, तभी चीज़ें हो पाएंगी, अदरवाइज चीज़ें नहीं हो पाएंगे। ओके, सो आई थिंक आप समझ पा रहे हो मेरी बात क्या करना है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग करते हैं। इस वीडियो के अंदर हम लोग ने mailtrap का पूरा कॉन्फ़िगरेशन कर लिया, ईमेल हम लोग भेज पा रहे हैं। अगर आपको फिर से टेस्ट करना है तो टेस्ट के अंदर आ जाइए वापस एंड अगेन यहाँ पे कुछ और लिख दीजिए। Okay, so just managing the emails and again test चलाइए, यू विल फाइंड कि आपका ईमेल वापस से दोबारा से जा चुका है। थोड़ा सा ऑब्वियस बात टाइम लगेगा ईमेल को भेजने के लिए। यस, सो आप यहाँ पे देख सकते हो, वापस से आ जाइए। Yes, just managing the emails. Okay, so मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जिसके अंदर हम एक ईमेल ड्राफ्ट करते हैं, एक वेरिफिकेशन लिंक बनाते हैं और उसको ईमेल पे भेजते हैं, जहाँ पे क्लिक करके हम लोग वेरिफिकेशन कराएंगे यूज़र का, यूज़र इनेबल कर सके। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।